श्री हरी वसुदे वसुतम देवं कम सचानूर मर्दम देव की परमानंदम कृष्टम मन्दे जगत गुरुम उत्तर प्रदेश के राजपाल आनंदि बेन पटे मुखमेंद्री सिवान योगी आधित्यनाज जी गीता प्रेश के श्री केश्वराम अगरवाल जी श्री विष्ठु प्रसार जी सांसत भायरविकिशन जी अन्य महनुभाव देवियों और सज्जनों सावन का पवित्र मास इंद्र देव का अशिरवात शिवा अवतार गुरु गोरखनात की तपोस्थली और अनेक अनेक संतों की कर्मस्थली एक गेता प्रेश गोरखपूर जब संतों का आशिरवात थलिपूत होता है तब इस तरह के सुख़द अवसर का लाब मिलता है इस बार का मेरा गोरखपूर का दोरा विकास भी दिरासत भी इस नीती का एक अध्भूत उदारण है मुझे भी चित्रमय शिवपुराण और नेपाली भाषा में शिवपुराण के विमोचन का सहुभाग्य मिला है गीता प्रेश के इस कारकम के बाद मैं गोरखपूर रेलवे स्टेशन जाऊंगा आज से ही गोरखपूर रेलवे स्टेशन के आधुनी करण का काम भी शुरू होने जा रहा है और मैंने जब से सोशल मीडिया पर इसकी तस्विरे डाली है लोग हिरान होकर के देख रहे हैं लोगोंने कभी सोचा ही नहीं था कि रेलवे स्टेशनों का भी इस तरग काया कल्पव हो सकता है और उसी कारकम में मैं गोरखपूर से लखनों के लिए बंदे भारत ट्रेंग को हरी जंडी दिखाऊंगा और उसी समय जोदपूर से हमदाबाद के बीच चलने वाली बंदे भारत एक्स्प्रेस को भी रवाना किया जाएगा बंदे भारत ट्रेंग ने देश के मध्यमबर को सुविदाओं और सहुलियतों के लिए एक नई उडान दी है एक समय था जम नेता लोग चिठियां लिखा करते थे कि हमारे एक शेत्र में इस ट्रेंग का एक जरा होल्ट बना ले उस ट्रेंग का होल्ट बना ले आज देश के कौने कौने से नेता मुझे चिठियां लिख कर कहते है कि हमारे एक शेत्र से भी बंदे भारत चलाईए ये बंदे भारत का एक क्रेज है इन सारे आयोजनों के लिए मैं गुरकपूर के लोगों को देश के लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ सात्यों गीता प्रेश विश्व का ऐसा इकलोता प्रिंटिंग प्रेश है जो सिर्फ एक संस्ता नहीं है बलकि एक जीवन्त आस्था है गीता प्रेश का कारेल है करोडो करोड लोगों के लिए किसी से किसी भी मंदिर से जराबी कम नहीं है इसके नाम में भी गीता है और इसके काम में भी गीता है और जहां गीता है वहाँ साक्षात क्रश्ण है और जहां क्रश्ण है वहाँ करुणा भी है कर्म भी है वहाँ ज्यान का बोध भी है और विज्यान का शोध भी है क्योंकि गीता का वाक्य है वासु देवह सर्वम सब कुछ वासु देव में है सब कुछ बावसु देव से ही है सब कुछ बावसु देव में ही है भाई और भेहनो 1923 में गीता प्रेश के रुप में यहाँ जो अध्यात्मि जोती प्रजवलित हुई आज उसका प्रकाश पूरी मानवता का मारदर्शन कर रहा है हमारा सवभाग्य है कि हम सभी इस मानविय मिशन की सताब्दी के साक्षी बन रहे हैं इस अध्यात्य गवसर पर ही हमारी सरकार ने गीता प्रेश को गांधी शांती पुरसकार भी दिया है गांधी जी का गीता प्रेश से भावनात्मक जुडाव था एक समय में गांधी जी कल्यान पत्रिका के माध्यम से गीता प्रेश के लिए लिखा करते थे और मुझे बताया गया कि ये देश की और से गीता प्रेश का सम्मान है इसके योगदान का सम्मान है और इसकी सो वर्सों की विरासत का सम्मान है इन सो वर्सों में गीता प्रेश द्वारा करोण करोण किताबे प्रकासित हो चुकी है आकड़ा कभी कोई सत्तर बताता है कोई अस्वी बताता है कोई नभे करोण बताता है ये संख्या किसी को भी हैरान कर सकती है और ये पुस्तके लागत से भी कम मुल्य पर विक्ती हैं गरगर पहुँचाई जाती है आप कल्पना कर सकते हैं इस विद्या प्रभाने कितने ही लोगों को आध्यात्मिक बवदिक तुरुप्ति दी होगी समाज के लिए कितने ही समर्पित नागरिकों का निर्माण किया होगा मैं उन विभूतियों का अभिनंदन करता हूँ जो इस यग्यमे निसकाम भाव से बीना किसी प्रचार के अपना सहयोग देते रहे हैं मैं इस अवसर पर सेड़ जी स्री जैदयल गोइंका जी और भाई जी स्री हनवान प्रुषाद पोदार जैसी विभूतियों के प्रती अपनी स्रत धान्जली भी अर्पित करता हूँ साथियों गीता प्रेश जैसी संस्ता सिर्फ धर्म और कर्म से नहीं जुड़ी है भारत की एक जुड़ता को ससक्त करती है देश भरबेश की 20 साखाएं है देश के हर कौने में रेलवे स्टेशनों पर हमें गीता प्रेश का स्ट्रोल देखने को मिलता है 15 अलग अलग भाशाओं में यहां से करीब 1600 प्रकाशन होते हैं गीता प्रेश अलग अलग भाशाओं में भारत के मूल चिंतन को जन जन तक पहुँचाती है गीता प्रेश एक तरह से एक भारत स्ट्रेश्ट भारत की भावना को प्रतिनीदित्व देती है साथियों गीता प्रेश ने अपने सो वर्षों की यह आत्रा एक ऐसे समय में पूरी की है जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है इस तरह के योग केवल सही योग नहीं होते 1947 के पहले भारत ने निरंतर अपने पुनर जागरण के लिए अलग-अलग शेत्रों में प्रयास किये अलग-अलग संस्ताओं ने भारत की आत्मा को जगाने के लिए आकार लिया इसी का परणाम था कि 1947 आते आते भारत मन और मानस से गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए पुरी तरह तयार हो गया गीता प्रेश की स्थापना भी इसका एक बहुत बड़ा आधार बनी सौ साल पहले का ऐसा समय जब सज्यों की गुलामी ने भारत की चेतना को दुमिल कर दिया था आप भी जानते हैं कि इससे भी सेक्ड़ों साल पहले विदेशी अकरांताओं ने हमारे पुस्ताकानों को जलाया था अंग्रेजों के दोर में गुरु कुल और गुरु परंपरा लगबग नश्ट कर दिये गए थे ऐसे मैं स्वाबाविक था कि ज्यान और विरासप लुप्त होने की कगार पर थे हमारे पुझ ग्रंथ गायब होने लगे थे जो प्रिंटिंग प्रिज भारत में थे वो महिंगी किम्मत के कारण सामान ने मानवी की पहुँच से दूर थे अब कल्पना करिए गीता और रामाण के बिना हमारा समाज कैसे चला रहा होगा जब मुल्यों और आदर्शों के स्त्रोथ ही सुखने लगे तो समाज का प्रवाँ अपने आप थमने लगता है लेकिन साथियों हमें एक बात और याद रखनी है हमारे भारत के अनादी आत्रा में ऐसे कितने ही पड़ाव आए है जब हम और और जादा परिस्कृत होकर के निकले हैं कितनी ही बार अधर्म और आतंक बलवान हुआ है कितनी ही बार सत्य पर संकट के बादल मन राए है लेकिन तब हमें स्रीमत भागवत गीता से ही सबसे बड़ा विश्वात मिलता है यदा यदा ही धर्मश्य ग्लानिर भावती भारत अभ्यत्थानम अर्धमश्य तदात्मानम सुजाम्वेहम अर्थात जब जब धर्म की सत्ता पर सत्य की सत्ता पर संकट आता है तब तब इस्वर उसकी रक्षा के लिए प्रकट होते हैं और गीता का दसवाद ध्याय बताता है कि इस्वर कितनी ही विभूतियों के रुपे सामने आ सकता है कभी कोई संत आकर समाज को नई दिशा दिखाते है तो कभी गीता प्रेश जैसे संता है मानिविये मुल्यों और अधर्शों को पुनर्जिवित करने के लिए जन्म लेती है इसलिए ही 1923 में जब गीता प्रेश ने काम करना शुरू किया तो भारत के लिए भी उसकी चेतना और चिंतन का प्रवा तेज हो गया गीता समेत हमारे धर्म गरंथ फिर से घर घर गुन्जने लगे मानस फिर से भारत के मानस से हिल मिल गई इस गरंथों से पारिवगर परंपनाएं और नई पीडिया जूडने लगी हमारे पवित्र घंत आने वाली पीडियों की थाती बनने लगे साथियों गीता प्रेश इस बात का भी प्रमान है कि जब आपके उदेश पवित्र होते हैं आपके मुल्य पवित्र होते हैं तो सभलता आपका परियाय बन जाती है गीता प्रेश एक ऐसा संस्थान है जिसने हमेशा सामाजिक मुल्यों को सम्रुद्द किया है लोगों को कर्तव्य पत का रास्ता दिखाया है गंगा जी की स्वच्थता की बात हो योग विज्ञान की बात हो पतंजली योग सुत्र का प्रकाशन हो आविवेश से जुड़ा आरोग्य अंक हो भारतिय जीवन सहली से लोगों को परिचित करवाने के लिए जीवन चरिया अंक हो समाज में सेवा के आदर्सों को मजबुत करने के लिए सेवा अंक और दान महिमा हो इन सब प्रयासों के पीछे राष्ट सेवा की प्रिणा जुड़ी रही है राष्ट निर्मान का संकल्प रहा है साथियों संतों की तपस्या कभी निश्फल नहीं होती उनके संकल्प कभी सुन्य नहीं होते इनी संकल्पों का प्रणाव है कि आज हमारा भारत सफलता के नित्य नए आयाम स्थापित कर रहा मैंने लाल किले से कहा था और आपको याद होगा मैंने लाल किले से कहा था कि ये समय गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त होकर अपनी विरासत पर गर्व करने का समय है और इसलिए सुरूरात में भी मैंने कहा आज देश, विकास और विरासत दोनों को साथ लेकर चल रहा है आज एक और भारत डिजिटल टक्नोलोजियों में नएक रिकॉर्ड बना रहा है तो साथ ही सद्यों बाद काश्री में विश्वनाद धाम का दिव्य स्वरूपी देश के सामने प्रकट हुआ है आज हम वर्ल्ड काश इंफ्रास्रेक्टर मना रहे हैं तो साथ ही केदार नार्त और महा काल महा लोग जैसे तिर्थों की भवेता के साक्षी भी बन रहे है सद्यों बाद अयोद्या में भवे राम मंदिर का सपना हमारा सपना पुरा होने जा रहा है हम आजादी के 75 साल बाद भी अपनी नौ सेना के जंडे पर गुलामी के प्रतिक चिन को ढो रहे थे हम राजदानी दिल्नी में भारतिय संसत के बगल में अंग्रेजी परमपराओं पर चल रहे थे हमने पूरे आत्म विश्वास के साथ इन्हें बदलने का काम किया है भारतिय विचारों को वो स्थान दिया है जो उन्हें मिलना चाहिए था इसलिए अब भारत की नौ सेना के जंडे पर छत्रपदी सिवारी इमाराज के समय का निशान दिखाई दे रहा है अब गुलामी के दौर का राजपत कर्तब्य पत्कर बनकर कर्तब्य भाव की प्रेना दे रहा है आदेश की जन्यजातिय परंपरा का सम्मान करने के लिए देश भर में जन्यजातिय स्वतंतरता सेनानी मिज्यम बनाए जा रहे हैं हमारी जो पवित्र प्राचिन मुर्तियां चोरी करके देश के बाहर बेज़ दी गई थी वो भी अब वापत हमारे मंदिरों में आ रही है जिस विक्षित और अध्यात्मिक बनत का विचार हमारे मनिश्यों ने हमें दिया है आज हम उसे सार्थक होता हुआ देख रहे हैं मुझे भी स्वास है हमारे शंतों, रुशियों, मुनियों और कि अध्यात्मिक साधना भारत के सर्वांगिन विकास को ऐसे ही उज़्या देती रहेगी हम एक नए भारत का निर्मार करेंगे और विश्व कल्यान के अपनी भावना को सभल बनाएंगे इसी के साथ आप सभी का इस पवित्र आउसर पर मुझे आपके बीच आने का मौका दिया और मुझे भी इस पवित्र कार्य में कुछ पल के लिए क्यों नहीं आपके बीच बिताने का आउसर मिला मेरे जीवन का इस्थाद भाग्या है आप सब को मैं फिर से एक बार रदे से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ बहुत-बहुत शुब कामना ही देता हूँ